DainikSavera, अंधेरे से उजाले की ओर।
बीते दिनों उबर कैब ड्राइवर द्वारा हुए एक महिला यात्री के साथ रेप मामले में दोषी ड्राइवर को मथुरा से दिल्ली पुलिस द्वारा गिरफ्तार कर लिया गया है। जांच में सामने आया है कि दोषी ड्राइवर पर इससे पहले भी किसी अन्य महिला के साथ जबरदस्ती करने के मामले दर्ज हैं। इस बात पर प्रतिक्रिया देते हुए कांग्रेस के वरिष्ठ नेता प्रमोद तिवारी ने भाजपा पर कटाक्ष कसते हुए सीधे-सीधे कह डाला कि भारतीय जनता पार्टी सरकार के माथे पर कलंक का टीका है कि कैसे एक अपराधी जो पहले से दोषी था और सजा काट चुका था, किस प्रकार उसे इतनी प्रतिष्ठित कंपनी का लाइसेंस दे दिया गया। वहीं अन्य पार्टियों के नेताओं ने भी इसकी निंदा करते हुए कहा है कि सरकार को दोषी के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई करनी चाहिए।
उस बच्ची के साथ बलात्कार हुआ है। मैं यही कहूंगा, शर्मसार होने के दिन हैं हम सब के लिए और ये भारतीय जनता पार्टी सरकार के माथे पर कलंक का टीका है कि कैसे एक अपराधी जो बलात्कार का दोषी था, एक अपराधी जो पहले सजा काट चुका था, उसे कैसे इतनी प्रतिष्ठित कंपनी का लाइसेंस मिला।
इस तरह की जो घटनाएं हैं वो दुर्भाग्यपूर्ण है और निश्चित तौर से कोई भी सभ्य समाज इस तरह की घटनाओं को स्वीकार नहीं कर सकता और जो कुछ भी हुआ है वो दुर्भाग्यपूर्ण है और उस पर कड़ी कार्रवाई सरकार की तरफ से निश्चित तौर से होनी चाहिए और हो रही है।
दिल्ली के इस टैक्सी के रेप से फिर दोबारा देश में एक आक्रोश पैदा हो गया है। इससे पहले भी दिल्ली के जो मामले हुए हैं और उसमें पूरा देश दुखी हुआ था और जब ये मालूम हुआ कि ये व्यक्ति जिसने ये रेप का मामला जिसके साथ जुड़ा है वो इससे पहले भी ऐसा कर चुका है, तो ये हमारे लिए एक बहुत शर्म की बात होती है और कहीं ना कहीं हमारे कानून की कमज़ोरी को उजागर करता है।
ये बहुत शर्मनाक घटना है जो महिला के साथ हुआ और ऐसी कड़ी सजा देनी चाहिए, थोड़ी लीक से हट करके भी जुडिशियरी को भी इसमें एक्टिविज्म, जुडिशियल जो एक्टिविज्म, एक्टिविज्म कहा जाता है, उसमें ऐसी सजा देनी चाहिए जो नजीर बने। कभी-कभी तो लगता है कि ऐसे लोगों को, ऐसे लोगों को कहीं सार्वजनिक तौर पर इनको फांसी पर लटकाया जाना चाहिए कोर्ट की सजा से।